Like a Hellcat.
जय हिंद साथियों, अंत्योदय सिविल सर्विस एकेडमी में आपका स्वागत है। भारतीय राज्य व्यवस्था के एक महत्वपूर्ण खंड आयोगों की श्रृंखला में आज हम बात करने जा रहे हैं राष्ट्रीय अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग के बारे में। हमारे देश में दलित एवं पिछड़े वर्गों का संघर्ष आज का नहीं है, यह आज़ादी से कई वर्षों पूर्व से ही चला आ रहा है। इसी को ध्यान में रखते हुए भारतीय संविधान में इन वर्गों के लिए अलग से आयोगों का प्रावधान किया गया है। इन दोनों आयोगों में कई समानताएं हैं, अतः आज हम इस लेक्चर में इन दोनों आयोगों को एक साथ पढ़ने की कोशिश करेंगे। जहां अंतर होगा हम उसे अलग से देख लेंगे। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे इन दोनों आयोगों की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को, साथ ही वे कौन से लोग हैं जो इसमें शामिल होते हैं, अर्थात इनकी क्या संरचना है तथा ये वे कौन से कार्य एवं शक्तियां हैं जो इन आयोगों को प्राप्त होती हैं। साथ ही हम देखेंगे कि ये अपने प्रतिवेदन किस प्रकार प्रदान करते हैं एवं इन दोनों आयोगों एवं राष्ट्रीय अनुसूचित जाति एवं जनजाति के बारे में अन्य तथ्यों को भी जानेंगे। तो आइए हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले इनकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि से। भारतीय संविधान में मूलतः अनुच्छेद 338 के अंतर्गत इन वर्गों के लिए एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति का उपबंध किया गया। यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि शुरुआत में अर्थात मूल संविधान में कोई आयोग का स्पष्ट प्रावधान नहीं था, वहाँ एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति का उपबंध मात्र था। इसके बाद के वर्षों में इसमें कई अंतर देखने को मिले। फिर एक संवैधानिक रूप में पैंसठवें संविधान संशोधन 1990 के द्वारा अनुसूचित जाति एवं जनजातियों के लिए एक विशेष आयोग की स्थापना की गई। यहाँ इन दोनों के लिए एक ही आयोग का प्रावधान हुआ। आगे चलकर नवासीवें संविधान संशोधन 2003 के द्वारा इन आयोगों को दो भागों में विभाजित कर दिया गया, अर्थात अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग के स्थान पर अब अनुच्छेद 338 के अंतर्गत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एवं अनुच्छेद 338 क के अंतर्गत राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का प्रावधान संविधान में किया गया। आइए अब हम आगे बात करते हैं इन आयोगों की संरचना के बारे में। इन दोनों ही आयोगों में एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष एवं तीन अन्य सदस्य होते हैं। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं एवं इनके कार्यकाल का निर्धारण भी राष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाता है। आगे हम बात करते हैं इन आयोगों के कार्यों की।
राष्ट्रीय अनुसूचित जाति एवं जनजाति दोनों ही आयोग देश में अनुसूचित जाति एवं जनजाति के संवैधानिक संरक्षण के मामलों का निरीक्षण करते हैं तथा इन लोगों के हितों के उल्लंघन करने वाले किसी भी मामले में आयोग इनकी जांच पड़ताल एवं सुनवाई भी करता है। साथ ही अनुसूचित जाति एवं जनजातियों के सामाजिक और आर्थिक विकास से संबंधित योजनाओं में यह अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इस संबंध में वह केंद्र एवं राज्यों को अपनी सलाह भी प्रदान करते हैं। अन्य बात की जाए कार्यों की तो राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों को इन वर्गों के उत्थान के लिए क्या विशेष कार्य किए जा सकते हैं, इस संबंध में भी वह परामर्श प्रदान करते हैं। इनके संरक्षण के संबंध में अन्य कदम जो भी राष्ट्रपति कहते हैं वो ये उठाते हैं। साथ ही अपने द्वारा किए गए कार्यों की सूचना भी राष्ट्रपति को यह प्रदान करते हैं। आइए अब हम बात करते हैं आयोग के प्रतिवेदन की। अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग अपनी अपनी वार्षिक रिपोर्ट राष्ट्रपति को प्रदान करते हैं। राष्ट्रपति इन रिपोर्टों को संसद के समक्ष प्रस्तुत करते हैं, जहां इस पर चर्चा होती है। साथ ही यदि यह किसी राज्य से संबंधित हो तो यह रिपोर्ट राज्यपाल को भेजी जाती है। संबंधित राज्य के राज्यपाल उस राज्य की विधानमंडल, विधानसभा एवं विधान परिषद जहां भी हो, दोनों में रखते हैं एवं इन पर विस्तृत चर्चा होती है। राज्य सरकारों को इन आयोगों की सिफारिशों को स्वीकार करना होता है। यदि राज्य सरकारें इन आयोगों की सिफारिशों को स्वीकार नहीं करती हैं तो इनका विस्तृत कारण उन्हें प्रस्तुत करना होता है। आगे हम बात करेंगे इन आयोगों की शक्तियों के बारे में। अनुसूचित जाति एवं जनजाति दोनों ही आयोगों को देश में दीवानी न्यायालय अर्थात सिविल कोर्ट की शक्तियां प्राप्त होती हैं। इसका अर्थ यह है कि यह सिविल मामलों में सिर्फ सुनवाई कर सकती है, आपराधिक अर्थात हत्या आदि मामलों में इसके पास शक्तियां नहीं हैं। अगर दीवानी शक्तियों की बात की जाए तो यह भारत के किसी भी भाग से किसी व्यक्ति को समन जारी कर सकता है, उस व्यक्ति को अपने समक्ष प्रस्तुत होने के लिए कह सकता है, उस व्यक्ति से अपने दस्तावेजों को प्रकट करने और अपने बात रखने के लिए कह सकता है। साथ ही वे सभी कार्य जो राष्ट्रपति प्रदान करते हैं वे यह आयोग करता है। साथ ही अपने संबंध में नियम बनाने की शक्ति भी इन्हें आयोगों को प्राप्त होती है। आगे हम बात करते हैं इन आयोगों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को। भारतीय संविधान के भाग 16 में वर्णित विशेष वर्गों के लिए विशेष उपबंध प्रावधान आता है। यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 330 से 342 तक वर्णित हैं। इसी के अंतर्गत इन दोनों महत्वपूर्ण आयोगों का वर्णन हमें देखने को मिलता है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग वर्तमान में गठित ओबीसी अर्थात अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग से बनने से पूर्व अन्य पिछड़ा वर्गों एवं साथ ही इनके आंग्ल भारतीय समुदाय के संबंध में भी यह स्वयं कार्य करता था। यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि अब ओबीसी के लिए पृथक आयोग बन चुका है, किंतु इनके बनने से पूर्व अनुसूचित जाति आयोग, जनजाति नहीं, यही इसका महत्वपूर्ण अंतर है। अनुसूचित जाति आयोग इन वर्गों के लिए कार्य करता था, किंतु ओबीसी के गठन के पश्चात अब यह स्वयं ही कार्य करता है। आइए अब हम बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों की। देश में आरक्षण की बहस बहुत चलती है, तो हमें यह जानना आवश्यक है कि देश में इन वर्गों के लिए कितनी सीटों का आरक्षण प्रदान किया गया है। यदि हम लोकसभा में आरक्षण की बात करें तो अनुसूचित जाति वर्ग के लिए चौरासी सीटें एवं अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए सैंतालीस सीटें आरक्षित हैं। इसी में हम मध्य प्रदेश से बात करें तो मध्य प्रदेश से देश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए छह सीटें आरक्षित हैं। साथ ही मध्य प्रदेश में अनुसूचित जाति के लिए चार सीटें आवंटित की गई हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा में आरक्षण की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में अनुसूचित जाति के लिए पैंतीस सीटें एवं अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए कुछ समय पूर्व हमने जाना था कि ओबीसी के लिए एक नया वर्ग बन चुका है। अतः ओबीसी आयोग जो नया गठित हुआ है वह किस प्रकार कार्य करता है, उसकी संरचना क्या है एवं क्या शक्तियां उसे प्रदान की गई हैं, साथ ही ओबीसी के लिए अलग से आयोग बनाने की आवश्यकता क्यों पड़ी, इस संबंध में हम अगले वीडियो में जानेंगे। तो हमारा अगला वीडियो भी अवश्य देखें। साथ ही यह वीडियो आपको कैसा लगा इसे सुझाव हमें अवश्य दें। साथ ही यदि अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर अवश्य करें एवं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो की PDF हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप वहां से इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। धन्यवाद।